Hi everyone, welcome to Magnet Brains Hindi Medium. This is your English educator Palak Rakhyani. इस सेशन में हम बात करेंगे class 10th English Bihar Board की poem number 4 thinner than a crescent के ग्रामर सेक्शन की। इसके प्रीवियस वीडियोस में हम ऑलरेडी इस पोम का जो है explanation, question answers and composition cover कर चुके हैं। तो कुछ भी मिस हो गया हो डोंट वरी, डिस्क्रिप्शन में पूरी प्लेलिस्ट की लिंक दी गई है और Magnet Brains जो है आपको प्रोवाइड करता है भाई फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। तो सभी के सभी वीडियोस जो हैं बिल्कुल ही बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। आगे बढ़ें, before we move on let me tell you कि Magnet Brains पे आपको मिलती हैं बुक्स एंड ई बुक्स भी, यानी ये जो क्वालिटी कंटेंट आपको दिखता है, सीबीएसई के सैम्पल्स पेपर्स हो गए, इनके सोल्यूशंस हो गए एंड मैनी मोर, जो कि आपको बहुत मदद कर सकता है आपके एग्जामिनेशंस में। तो इन बुक्स को जो है आप अवेल कर सकते हैं। सिंपल प्रोसेस है बेटा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई होगी, वहीं से जो है आप इन बुक्स को ले सकते हैं। All right, so before we move on let me tell you भाई, ग्रामर सेक्शन है, बुक का ग्रामर है ये, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जब आपकी पोम खत्म होती है तो उसी के आगे ये सेक्शन स्टार्ट होता है after composition. So beginning with word study में एक डिक्शनरी यूज आता है जहाँ पे आपको करेक्ट करनी है स्पेलिंग्स। तो I hope you all have your books with you. Panorama part 2, correct the spelling of the following words. किसी भी लैंग्वेज का बेस होता है उसका स्पेलिंग। अब स्पेलिंग English में बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि मैम हम बहुत बार गलत स्पेलिंग लिखते हैं तो कैसे सुधारें। तो मैं टिप देती हूँ, उसको रख लो। क्या टिप? ऐसा मत करो, एकदम इम्प्रैक्टिकल चीज़ें मत सोचना कि यार 50 स्पेलिंग्स हम एक दिन में याद कर लें, ऐसा प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि एक दो दिन करोगे फिर थक जाओगे। So start step by step. At least आपके जो लेसन है पोम में, उसमें कुछ स्पेलिंग्स हैं, बेसिक बेसिक स्पेलिंग्स हैं, उनसे याद करना शुरू करो। होता क्या है, करिकुलम में जब कोई चीज़ दी रहती है कि यार ये एग्जाम में आएगी तो वो अच्छे से याद हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे 6 वर्ड हो गए तो आज का टारगेट पूरा, 6 वर्ड्स हमने याद कर दिए। नेक्स्ट डे जो है आप और 6 वर्ड्स हैं, ऐसे ही लेसन में से कुछ वर्ड्स की स्पेलिंग को याद करें। ऑल राइट, अब यहाँ पे आपको 6 स्पेलिंग्स दी गई हैं। जब आप पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि आपके पोम में वर्ड्स यूज्ड हैं और इसकी सही स्पेलिंग क्या होनी चाहिए। Like beginning with number 1, जब मैं प्रोनाउंसिएशन उच्चारण करूंगी तो ये लिखा है कार्व। अब जिसको स्पेलिंग नहीं आएगी वो पढ़ के कहेगा कार्व तो सही है। नहीं बेटा, कार्व की करेक्ट स्पेलिंग है CARVE। बेहतरीन बात यह है कि ये वर्ड जो है आपकी पोम में से ही यूज्ड है, शुरुआत में ही था thinner than a crescent में कि राधा जी के आंसुओं से एक नदी बन गई। Her tears carved a river. Carve का मतलब यूजुअली होता है किसी भी तीखी चीज से जो है ना कुछ जो है आप बना दो, है ना। तो जैसे यहाँ पे उनके टीयर्स से जो है कार्व यानी एक नदी बनती गई, ठीक है। कार्विंग जैसे पेंटिंग पे कार्विंग करते हैं ना, वैसे ही यहाँ पे कार्व का मतलब है CARVE और उसका मतलब है कि जो है किसी भी तीखी चीज से कुछ बना देना। ऑलराइट, फर्स्ट क्लियर है। चलो दूसरा बैनिश लिखा है, स स है नहीं है ये, this is basically banish, B A N I S H, banish.
का मतलब यूजुअली होता है किसी चीज़ को दूर भेज देना, किसी चीज़ को दूर भेज देना, to send something away. Number 3, broods. Again ये आपके लेसन में वर्ड यूज़ किया गया था, नहीं पता हो तो बोलोगे यही स्पेलिंग करेक्ट है, बेटा नहीं। ब्रूड्स की स्पेलिंग ये होगी B R double O D S, broods. Brood का मतलब, अ, बेसिकली होता है ओवर थिंक करना, बहुत ही दुखी होके, यानी आपके साथ कुछ पेनफुल या बहुत ही दुखद घटना हुई हो तो बस उसके बारे में सोचते रहना, ब्रूड्स। नंबर 4, सीज। अब यहाँ पे ये थोड़ा देसी भाषा में जो लोग कहते हैं ना सीज हो गया, सीज, तो सीज नहीं है, फॉर्म के हिसाब से ये वर्ड है सीज। सीज का स्पेलिंग होती है C E A S E and इसका मतलब होता है टू स्टॉप समथिंग, किसी चीज़ को सीज कर देना या रोक देना। Alright, number 5, confused. Confused word लिखा है यहाँ पे, कंफ्यूज्ड की स्पेलिंग ये नहीं होती है, C O N F U S E D, confused है ना, कंफ्यूज हो जाना। And last word is thinner. अब थिनर में यहाँ पे इन्हें भूख लगी थी तो अगेन ये एक वर्ड खा गए हैं, एक लेटर खा गए हैं, बेसिकली एन खा गए हैं। थिनर में बेटा याद रखना डबल एन आता है, थिन में एक ही एन आता है T H I N, but when you write thinner है ना, कंपेरेटिव फॉर्म लिखते हो तो डबल एन आता है। So these are the correct spellings. Again I hope सभी ने यही स्पेलिंग्स देखी हो। If noted then we shall move on. चलो now coming to the next activity, write antonyms of the following. अब यहाँ पे एंटोनिम्स का मतलब होता है, हिंदी में अगर मैं रेफर करूं तो विलोम शब्द। एंटोनिम्स आर बेसिकली विलोम शब्द। विलोम शब्द क्या होते हैं? किसी भी शब्द का उल्टा, जैसे आगे का पीछे, दाएं का बाएं, ऊपर का नीचे, वैसे ही ये हैं एंटोनिम्स जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं। सो, आपके अगेन पोएम में से ही वर्ड्स हैं, वेरी सिंपल। नंबर 1 क्या है? बिलीव। बिलीव का हो जाएगा disbelieve, D I S B E L I E V E. Thin का हो जाएगा थिक, थिन है कोई चीज़, पतली है वो थिक, जैसे थिन पतला, थिक मोटा। होप उम्मीद होती है, होप, होप का उल्टा क्या होगा? होपलेस, है ना, होपलेस कहते हैं ना, कोई उम्मीद नहीं। नंबर फोर्थ फ्रेंड, दोस्त है तो दूसरा क्या हुआ? दुश्मन, दुश्मन को कहते हैं enemy. Number 5 seize. सीज का जैसे मैंने आपको मतलब बताया रुकना, तो यहाँ पे सीज का उल्टा क्या होगा? कंटिन्यू। सीज का मतलब है रुकना, कंटिन्यू का मतलब है चलते रहना। नंबर 6 है कंफ्यूज्ड, बहुत ही कंफ्यूज्ड है ना, तो उसका उल्टा क्या होगा? कन्विंस्ड। कंफ्यूज यानी तुमको किसी ने कोई बात भी तुम्हें समझ नहीं आ रही, कन्विंस्ड का मतलब होता है तुम्हें वो बात समझ आ चुकी है। Very simple antonyms. Okay, noted, quickly से स्क्रीनशॉट ले लिया करो, है ना। चलो अब आते हैं मेन ग्रामर पे, पढ़ने की बातें कौन सी आती है यहाँ, ग्रामर एक्चुअल कॉन्सेप्ट जहाँ हमें समझना है। तो ओवर here हम जो फोकस करेंगे इस ग्रामर पे will be the word each, यानी आपका ये जो ग्रामर है इसका जो हीरो है अभी के लिए that is the word each. Each word हमने काफ़ी बार सुना है ना, लाइक ईच ऑफ यू है ना, ईच ऑफ अस, ऐसे करके। बट व्हाट हैपन्स इज कभी कभार हम सेंटेंस मेकिंग में गलतियां कर देते हैं, यानी हमें समझ नहीं आता ईच एवरी इन सब के साथ जो है कौन सा हमें वर्ब यूज़ करना है, सिंगुलर यूज़ करना है यानी एक वचन वाला वर्ब या फिर बहुवचन। तो यहाँ मैं आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ बताने वाली हूँ जिससे आगे जाके जो भी सेंटेंसेस में ईच वर्ड आएगा वहाँ कभी गलती नहीं करोगे। When each is used before a singular noun, it is all, it always takes a singular verb. यानी आप ईच को कभी भी किसी सिंगुलर यानी एक वचन वाली नाउन इज बेसिकली संज्ञा के आगे हम यूज करेंगे तो जो वर्ब यानी क्रिया हम यूज करेंगे that will also be singular. So for example, you have a lot of examples over here which are going to help you out. Each boy in this class has a pencil box. इसका मतलब क्या हुआ? ईच बॉय यानी इस क्लास में अभी आप लोग अटेंड कर रहे हो क्लास, तो इस क्लास में जितने लड़के हैं सबके पास क्या है, एक पेंसिल बॉक्स है। तो आप बेटा ऑब्जर्व करो, ईच यूज किया गया है और यहाँ पे देखो सिंगुलर वर्ब यूज किया गया है। ईच बॉय, बॉय हो गया नाउन तो has a pencil box. Each girl in the school has a bicycle, हमने हैव नहीं कहा है, हैव नहीं कहा है। Each labourer gets a meal, हर लेबरर को क्या मिलती है, एक मील मिलती है, gets a meal. Each student has got a new book. Each student goes to the library. समझ आया पैटर्न कैसे चल रहा है? तो अब जो है आगे आपके लिए कुछ एक्सरसाइजेज हैं जिससे आपको और भी क्लियर हो जाएगा। So what you will do, number one thing, हमेशा मैं कहती हूँ भाई थाली में परोस के दूंगी तो नहीं बेस्ट हो पाओगे। मेरा काम है आपको बहुत ही बेस्ट बना देना इंग्लिश में, बिल्कुल pro. So what you gonna do, आपके पास थोड़ा टाइम है, आप वीडियो को पॉज कर सकते हो, क्विकली से आपकी बुक में ही सोल्यूशन पेंसिल से लिखो and then check the answer that where you are wrong. तो आपको पता चलेगा कि आप कितने पानी में हो और कितने पानी के ऊपर। ठीक है, चलो now fill up the blanks with suitable verbs given in the brackets and for your convenience इनमें जो है ब्रैकेट्स में वर्ड्स दिए गए हैं। Number one, each boy dash to school. तो यहाँ हम क्या यूज करेंगे, each boy goes to school. Each teacher dash got a room. तो यहाँ आएगा each teacher has got a room, because teacher है, सिंगुलर नाउन है, तो क्या यूज करेंगे, singular verb. Number three, each person dash a car. हर इंसान जो है एक कार को ओन करता है, each person owns a car.
Number 4, each child dash a problem. Each child has a problem. Don't write have. From now onwards बिल्कुल रट्टा मार लो कि ईच के साथ जब सिंगुलर नाउन होगा तो वह भी सिंगुलर ही यूज होगा। Number 5, each labourer dash given a uniform. Each labourer was given a uniform. हमें पता है वॉज सिंगुलर है, वर प्लूरल होता है, ठीक है। सो उम्मीद करती हूँ सभी ने यही आंसर लिखा हुआ है, अगर कुछ गलत हो गया हो तो उसको आप ज़रूर से करेक्ट करें एंड हमेशा याद रखना। ओके, चलो मूविंग ऑन, और भी हैं, वाह भाई और हैं प्रैक्टिस करने के लिए। Number 6, each painter dash given a prize. Each painter has been given a prize. Each lesson in the book dash two pictures. Each lesson in the book has two pictures. Number 8, each room in this hotel dash a television set. Each room in this hotel has a television set. Number 9, each bench in the park is full. आप ये नहीं कहोगे each bench are full. Each bench से मतलब ही ये हुआ कि हर बेंच जो है वो फुल है, यानी यहाँ हम सिंगुलर यूज करेंगे is. Number 10, each compartment was overcrowded. So I hope इतने सारे जो है क्वेश्चंस लगा के क्लियर हो गया होगा कि व्हेनेवर क्या क्या बोल रहा है हमने बेटा, ईच है उसके साथ क्या है सिंगुलर नाउन, ईच के साथ अगर सिंगुलर नाउन है तो आप क्या यूज करेंगे सिंगुलर वर्ब। चाहते हो तो ये लिख सकते हो एक जगह for your convenience, if you want you can surely write this for your convenience. तो याद रहेगा कि आज एक हमने क्या नया कंसेप्ट सीखा जिससे हम बहुत सारी गलतियां अवॉइड कर सकते हैं। ईच के साथ सिंगुलर नाउन हो तो सिंगुलर वर्ब यूज किया जाएगा। नोटेड। चलो आगे आते हैं। आगे है लास्ट पार्ट, बहुत ही easy part, easy peasy part जिसमें अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो, ट्रांसलेट इनटू English. आपको कुछ सेंटेंसेस हिंदी में दिए गए हैं जिसका ट्रांसलेशन आपको English में करना है। अब जो है आपको ये ध्यान रखना है कि आप टेंसेस में, वर्ब्स में कहीं भी गलती ना करें। सो नंबर 1, सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है, ये खुद से करना है। डी आई वाई सुनते हो क्या होता है? डी आई वाई का मतलब पता है किसी को? चलो डी आई वाई का मतलब जो है मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, कहाँ बताओ, मैं देखना चाहती हूँ। वैसे ही काफ़ी अपडेटेड हो आप लोग। Tell me in the comment section what is the full form of D I Y. तो you need to D I Y do, नहीं मैं बोलूंगी नहीं, बोल दूंगी तो फिर पता चल जाएगा। नहीं भाई, डी आई वाई है, आप करो ये खुद से, है ना, फिर जो है आंसर चेक करना, ठीक है। चलो नंबर 1, मैं तुम्हें सूचना देने आया हूँ। मैं तुम्हें सूचना देने आया हूँ, तो इसका क्या हो जाएगा translation? I have come to inform you. Number 2, मैं तुम्हें यह पुस्तक देने आया हूँ, तो इसका ट्रांसलेशन होगा I have come to give you this book.
क्योंकि देखो यह पुस्तक है इसलिए हमने जो है ट्रांसलेशन में दिस वर्ड का यूज किया है। ऑलवेज सी ट्रांसलेशन में आप एग्जैक्ट ट्रांसलेशन करो तो बेटर रहेगा, ठीक है। द बुक मत लिख देना, उसने बोला है यह बुक, ये वाली पर्टिकुलर बुक की बात कर रहा है, तभी हमने ट्रांसलेशन में दिस वर्ड का यूज किया है। नंबर थ्री, मैं नाश्ता कर चुका हूं। Number three is I have done my breakfast. Number four, मैं अपना काम समाप्त कर चुका हूं। So translation is I have finished my work. Number five, मैं यह पुस्तक पढ़ चुका हूं। तो इसका ट्रांसलेशन है I have read this book. Read का पास्ट टेंस यही होता है, स्पेलिंग में कोई चेंजेस नहीं आएगा, सिर्फ प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण में चेंज आएगा। इसे मैं कहूंगी रीड और इसे मैं कहूंगी रेड। रेड थोड़ा रेड जैसे, तो रेड भी नहीं है वो रेड है। अब रेड को हिंदी में एग्जैक्टली कैसे लिखेंगे, पर आई होप समझ गए है ना, रेड कहते हैं। ऑल राइट, किस पे हो गया? फिफ्थ हो गया ना, चलो सिक्स्थ। वह खेलने गया है। He has gone to play. Number seven, वह बाजार गया है। He has gone to market. And number eight, I think this is the last one, वह सिनेमा गया है। He has gone to the movies. Okay, he has gone to the movies, या फिर आप he has gone to the theatre भी लिख सकते हैं। You are free to do that. Movies लिख सकते हो या फिर क्या लिख सकते हो, थिएटर भी लिख सकते हो। ओके, कभी कभार क्या होता है कुछ कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स में स्पेलिंग गलत कर देते हो, इसलिए मूवीज मैंने लिख दिया, आपके सिंपली जिसको लिखना है वो थिएटर भी लिख सकता है या फिर सिनेमा भी लिख सकते हो, no worries. Okay, all good. चलो अच्छा, ऐसा मत कर देना ब्रेकफास्ट का फिर लंच लिख दिया डिनर नहीं, ब्रेकफास्ट नाश्ते को ब्रेकफास्ट ही कहते हैं, ठीक है, ब्रेकफास्ट लिखना। चलो, I hope this is done, all good. All right, so with this we end the grammar section of poem 4, Thinner Than a Crescent. तो अगर आपके डाउट्स क्लियर हुए हों एंड मैंने DIY का फुल फॉर्म पूछा है, so do tell me in the comment section. Video पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। फिर से बता दूं, जो स्टूडेंट्स न्यू हैं, Magnet Brains के हमारे टॉप कोर्सेज हैं, दोनों मीडियम्स में हमारे चैनल हैं, English and Hindi medium. All these courses are free and with quality content, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। तो बता दूं भाई, आप लोग बिल्कुल भी जो है हमसे कनेक्टेड रहें। कनेक्टेड रहने के लिए आप सोशल मीडिया हैंडल्स पे हमें फॉलो कर सकते हैं, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, everywhere you can follow us. Stay connected. See you all in the upcoming session. Stay tuned. Till then, goodbye.